नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे खिलाड़ी की जिन्होंने काफी कम समय में ही cricket की दुनिया में अपना लोहा मनवाया है। काफी कम समय और काफी कम मुकाबले खेलने के बाद भी वो इंडिया के बेस्ट थ्री फॉर्मेट प्लेयर बन चुका था। लेकिन अब वो खिलाड़ी हैं लगातार फिटनेस से परेशान। लेकिन सबसे बड़ा सवाल, क्या इंटरनेशनल cricket जरूरी है या फ्रेंचाइजी cricket? सो गाइस, हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। मैं आपको प्रूफ के साथ बताऊंगा 2018 के बाद जसप्रीत बुमराह ने मुंबई इंडियंस के लिए कितने मुकाबले खेले हैं और टीम इंडिया के लिए कितने मैचेस खेले हैं। तो दोस्तों सबसे बड़ा सवाल अब यही आता है, सभी फैंस की नजर में एक बार हो जाता है, दो बार हो जाता है, लेकिन अगर बार-बार ऐसा होना लगता है तो निश्चित रूप से फैंस को कहीं ना कहीं डाउट होने लग जाता है कि आखिर ऐसा क्या है आईपीएल में कि आईपीएल आने से पहले ये खिलाड़ी पूरी तरीके से फिट हो जाते हैं और जब बात होती है इंटरनेशनल cricket की, भारतीय टीम से खेलने के लिए, अपने देश से खेलने के लिए, तब ये अनफिट हो जाते हैं। ऐसा क्यों? यही नहीं, सिर्फ टी ट्वेंटी cricket की हम बात नहीं कर रहे हैं, बात कर रहे हैं ICC T twenty world cup की, जो दो या तीन साल में एक बार आता है, उनमें भी आप खेलने के लिए मना कर देते हैं, अनफिट हो जाते हैं। जब बात हो बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी की, जहां टीम इंडिया के लिए बहुत ही ये इंपॉर्टेंट सीरीज थी, इस सीरीज को टीम इंडिया के लिए जीतना जरूरी था। बहरहाल अच्छी गेंदबाजी रविंद्र चंद्र अश्विन और जडेजा की बदौलत भारतीय टीम दो शून्य से इसमें बढ़त बना चुकी है। लेकिन जसप्रीत बुमराह जैसे खिलाड़ी का इस टूर्नामेंट में होना बहुत जरूरी था, लेकिन जसप्रीत बुमराह अनफिट होकर एक बार फिर इससे बाहर होगी। और अब ये खबर निकल कर आ रही है कि जसप्रीत बुमराह बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के बचे हुए दोनों मुकाबले में भी नहीं खेलने वाले हैं और सीधा आईपीएल में खेलेंगे। तो लगातार 2018 से अगर हम बात करें इनके रिकॉर्ड की, सो गाइस आप स्क्रीन पर देख सकते हैं आईपीएल वर्सेस इंटरनेशनल cricket की इंडिया ने 2018 के बाद 92 इंटरनेशनल मुकाबले खेले हैं, जिसमें जसप्रीत बुमराह ने सिर्फ 28 मुकाबले खेले हैं, यानी कि चौसठ मैचेस वो नहीं खेल पाए हैं। वहीं इसी दरमियान मुंबई इंडियंस का एक भी मुकाबला मिस नहीं किया है इस खिलाड़ी ने पिछले चार सालों में। तो गाइस सवाल कहीं ना कहीं उठता है जसप्रीत बुमराह के ऊपर।